Hello guys, welcome to my channel. और आज मैं आपको प्लांट्स के क्लासिफिकेशन के बारे में बताऊंगी। ये जो क्लासिफिकेशन, अ, मैंने, मैं आपको बताऊंगी ये बहुत ही इजी वे में मैं आपको बताने वाली हूँ कि बहुत ही सिंपलेस्ट तरीके से प्लांट्स को कैसे क्लासिफाई करते हैं और डिफरेंट एस्पेक्ट्स को ध्यान में रखकर प्लांट्स को किस तरह से क्लासीफाई करते हैं फ्रेंड्स। तो पहला ये जो है, पहले प्लांट्स को हम लोग क्लासीफाई करते हैं ये फ्लावरिंग है या फिर नॉन फ्लावरिंग है। जो भी प्लांट्स में फ्लावर्स होते हैं, ठीक है, उन्हें हम फ्लावरिंग प्लांट्स कहते हैं और जिन प्लांट्स में फ्लावर नहीं होते हैं उनको हम नॉन फ्लावरिंग प्लांट्स कहते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं कि, आ, ये जो नॉन फ्लावरिंग प्लांट है इसको क्रिप्टोगैम्स कहते हैं और जो फ्लावरिंग प्लांट्स होते हैं उनको हम फेनरोगैम्स कहते हैं। तो ये क्रिप्टो का मी-, मीनिंग होता है हिडन। तो ये जो प्लांट्स हैं जिनमें कि फ्लावर्स नहीं होते हैं उन्हें हम क्रिप्टोगैम्स कहते हैं और जिन प्लांट्स में फ्लावर्स होते हैं उन्हें हम फेनरोगैम्स कहते हैं। अब देखिए, क्रिप्टोगैम्स को हम दो पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं। एक वैसे flower, flowering, non flowering plants जिनमें एम्ब्रियो प्रेजेंट नहीं होता है, दूसरा जिनमें एम्ब्रियो प्रेजेंट होता है। तो भाई एम्ब्रियो जिसमें प्रेजेंट नहीं होता है उन्हें हम कहते हैं थैलोफाइटा और जिसमें एम्ब्रियो प्रेजेंट होता है उसे हम कहते हैं एम्ब्रियोफाइटा। तो ये तो बड़ा सिंपल है, एम्ब्रियो प्रेजेंट होगा तो उसे हम एम्ब्रियोफाइटा कहेंगे, जहाँ एम्ब्रियो प्रेजेंट नहीं होगा उसे हम थैलोफाइटा कहते हैं। अब ये बात आती है कि भाई ये एम्ब्रियो कहाँ चला गया, एम्ब्रियो का फॉर्मेशन हुआ क्यों नहीं, ठीक है। तो एम्ब्रियो के फॉर्मेशन नहीं होने के पीछे ये रीज़न है कि जब भी प्लांट में फर्टिलाइजेशन हुआ तो जाइगोट का फॉर्मेशन होगा, फर्ट-, आफ्टर फर्टिलाइजेशन जाइगोट का फॉर्मेशन होगा और ये जो जाइगोट है ये जब माइटोसिस नॉर्मली करता है तो ये एम्ब्रियो बनाता है, लेकिन अगर इसमें माइटोसिस न हो करके अगर इसमें मियोसिस हो जाए तो फिर ये एम्ब्रियो नहीं बना करके ये स्पोर्स का फॉर्मेशन करता है। तो थैलोफाइटा के केस में यही चीज़ होता है कि इस केस में जो प्लांट बॉडी है ये जाइगोट बनाने के बाद इसमें मियोसिस हो जाता है और मियोसिस होने के बाद स्पोर्स का फॉर्मेशन होता हो जाता है, जिसके कारण एम्ब्रियो का फॉर्मेशन नहीं होता है। इसीलिए हम इसमें कहते हैं नो एम्ब्रियो, मतलब एम्ब्रियो का फॉर्मेशन नहीं हुआ है।
इन प्लांट्स को हम कहते हैं थैलोफाइट्स और थैलोफाइटा को अगेन हम डिवाइड करते हैं ऑटोट्रॉफिक और हेटेरोट्रॉपिक में। तो ऑटोट्रॉपिक होंगे जो अपना फूड खुद सिंथेसाइज करेंगे, वो हो जाएगा एल्गी, और हेटेरोट्रॉपिक में वो प्लांट्स आएंगे जो कि अपना फूड सिंथेसाइज नहीं कर पाते हैं, उन्हें हम कहेंगे fungi. Now let's come to Embryophyta. Embryophyta में वैस्कुलर बंडल्स के प्रेजेंस के आधार पर हम एम्ब्रियोफाइटा को तो दो पार्ट्स में डिवाइड करेंगे। पहला जिनमें वैस्कुलर बंडल होगा, दूसरा जिनमें वैस्कुलर बंडल नहीं होगा। तो जिन प्लांट्स में वैस्कुलर बंडल्स होगा नहीं होगा उन्हें हम एट्रैकियोफाइटा कहेंगे, और जिन प्लांट्स में वैस्कुलर बंडल्स प्रेजेंट होगा उन्हें हम ट्रैकियोफाइटा कहेंगे। तो एट्रैकियोफाइट्स में प्लांट्स जो हैं वो ब्रायोफाइट्स आते हैं, और ट्रैकियोफाइटा में हमें टेरिडोफाइट्स जो है वो टेरिडोफाइट्स आएंगे। तो अगर मान लीजिए फ्रेंड्स अगर क्वेश्चन आता है कि first embryophyte among plant kingdom, तो कौन सा हो जाएगा? वो हो जाएगा आपका ब्रायोफाइट्स। लेकिन अगर इसी की जगह पे क्वेश्चन आता है first plants where vascular bundles are found, तो वो कौन सा हो जाएगा? वो आपका हो जाएगा टेरिडोफाइट्स। गाइज ये जो आ, मैं आपको वीडियो आ, आ, बना रही हूँ ये आपके किसी भी एग्ज़ाम, बायोलॉजी का कोई भी एग्ज़ाम होगा इसमें ये आपका बहुत ही हेल्पफुल होगा, चाहे वो नीट का एग्ज़ाम हो, वो नेट का एग्ज़ाम हो, या फिर tgt, pgt, किसी भी एग्ज़ाम में जहाँ भी बायो के क्वेश्चंस आएंगे, ये बड़ा बेसिक सा पोर्शन है और ये आपको बहुत ही हेल्पफुल वीडियो है आपके लिए। ये आपको बहुत ही सिंप्लीफाइड तरीके से मैंने इसको समझाने की कोशिश की है। और कुछ फ्रेंड्स कुछ क्वेश्चन आ रहे थे कि तैयारी के लिए कौन सी बुक प्रेफर करें, तो पहले आप अपने बेसिक कॉन्सेप्ट को ठीक कीजिए। पहले बेसिक कॉन्सेप्ट जब आपका ठीक हो जाएगा तब आप इजीली कहीं से भी एमसीक्यूज़ आप सॉल्व कर पाएंगे। उसके लिए सबसे पहले आप एनसीईआरटी के क्वेश्चंस को सॉल्व करने की कोशिश करें। कोई भी एनसीईआरटी बेस्ड या कोई भी मेडिकल बेस्ड एग्ज़ाम आप आ, के भी कोई बुक ले लें और उसमें से बेसिक जो सिंपल बेसिक क्वेश्चंस हैं उनको आप सॉल्व करने की कोशिश करें। जब वो आपका सॉल्व होना स्टार्ट हो जाएगा तब आप सिलेबस को ध्यान में रख करके फिर आप उन पोर्शन से क्वेश्चंस आप सॉल्व करेंगे। और मार्केट में जो बुक्स हैं बहुत कम बुक्स अवेलेबल हैं। आपको मैं आगे की वीडियोस में आपको बताऊंगी कि आपको कौन कौन से बुक्स फॉलो करने हैं। पहले अपना आप बेसिक्स ठीक कर लीजिए, उसके बाद कुछ स्पेशल बुक्स हैं जो कि स्पेशली टीचिंग के एग्ज़ाम्स के लिए आते हैं, उन बुक्स का मैं नाम आपको दे दूंगी, आप उनको आप ख़रीद लीजिएगा और आप उनसे प्रैक्टिस कीजिएगा।
गाइज अभी आ, मैंने आप आ, मुझे कुछ बच्चे थे उन्होंने पूछ रहे थे मुझसे पूछ रहे थे कि पीडीएफ क्वेश्चन के पीडीएफ के बारे में। तो पीडीएफ मैंने अपने टेलीग्राम जो चैनल है उसमें मैंने शेयर कर दिया है। आप मेरे टे, telegram चैनल को सब्सक्राइब कर लें और उस चैनल में आपको क्वेश्चन पेपर का पीडीएफ इजीली अवेलेबल है। आप उससे मेरे टे, telegram चैनल से आप जुड़ें और आप आपको पीडीएफ जो है उसका अवेलेबल हो जाएगा। अब हम आते हैं फ्लावरिंग प्लांट्स में। तो फ्लावरिंग प्लांट्स जिन्हें हम फेनरोगैम्स भी कहते हैं, इसमें आपको दो तरीके के प्लांट्स हो तक हो सकते हैं। एक है ऐसे प्लांट्स जिनमें फ्रूट नहीं पाया जाता है, ठीक है, और दूसरे तरह के प्लांट्स हैं जिनमें फ्रूट पाया जाता है। तो फ्रूट जिनमें नहीं पाया जाता है वो प्लांट्स होते हैं, उनको कहते हैं, उन प्लांट्स को कहते हैं नेकेड सीडेड प्लांट्स। और जिन प्लांट्स में फ्रूट्स मिलता है उन्हें कहते हैं, या फिर वो कवर्ड सीडेड प्लांट्स भी कहते हैं। तो जिनमें नहीं पाया जाता है फ्रूट्स उन्हें हम जिम्नोस्पर्म्स की कैटेगरी में रखते हैं, और जिनमें फ्रूट्स मिलता है उन्हें हम एंजियोस्पर्म्स की कैटेगरी में रखते हैं। और जिम्नोस्पर्म्स और एंजियोस्पर्म्स इन दोनों में वैस्कुलर बंडल्स पाए जाते हैं, तो इन प्लांट्स को भी हम ट्रैकियोफाइटा की कैटेगरी में रखेंगे। तो ऑल टुगेदर हम देख सकते हैं कि ट्रैकियोफाइटा में हमें टेरिडोफाइट्स, जिम्नोस्पर्म्स और एंजियोस्पर्म्स आते हैं, जबकि एम्ब्रियोफाइटा में हमें ब्रायोफाइट्स एंड टेरिडोफाइट्स आएंगे, थैलोफाइट्स में एल्गी एंड फंगी आते हैं। इस तरह से एक ब्रॉड क्लासिफिकेशन हमने प्लांट्स का देखा। आगे की क्लास में हम देखेंगे कि आप और किस किस एस्पेक्ट को ध्यान में रख करके प्लांट्स को क्लासिफाई किया गया है। चैनल को लाइक ज़रूर करें, वीडियो को शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.